Welcome you, स्वागत है current affairs and static MCQs में। तो जैसे कि आपको पता है कि हम लोग यहाँ पे current affairs and MCQ की क्लास करते हैं और आप लोगों का स्वागत है अनअकैडमी के इस प्रोफाइल पर। एंड दोस्तों this is me doctor Bharat Kumar Rajak, है ना। I have done my PhD from HNBGU, a part of that MCom, MA Economics, UGC NET in both the subject Commerce and Economics, right. तो चलिए दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर भरत, ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है। आप लोग दोस्तों इस टेलीग्राम चैनल पर विजिट कर सकते हैं और मेरे से बातचीत भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों अब लास्ट, बिल्कुल लास्ट परसों अनअकैडमी 23 दिसंबर को अपने प्राइसेस बढ़ाने वाला है और ये मेरा कोड है, आप इस कोड का यूज कर सकते हैं बी के आर टेन, राइट। तो ये देखिए आप लोग 19 दिसंबर को जैसे कॉम्बैट हुआ, ऐसे ही अब नेक्स्ट जो कॉम्बैट है वो कमिंग संडे को कॉम्बैट है, नेक्स्ट कॉम्बैट। तो ये मेरा कोड है दोस्तों, that is B K R ten. तो आप इस कोड का यूज कर सकते हैं बी के आर टेन, राइट। वर्स तो बी के आर टेन आप कोड यूज कर सकते हैं। इसमें 56 क्वेश्चंस 60 मिनट्स है ना पूछे जाते हैं। इतने तमाम सारे ऑफर्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा आप लोग आइकॉनिक, देखो दो टाइप के सब्सक्रिप्शन है हमारे यहाँ, एक प्लस एक आइकॉनिक, राइट। तो अगर आप आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो प्लस के सारे फीचर्स के अलावा आपको लाइव मेंटरिंग है ना, पर्सनलाइज कोच मिलेंगे, study planner, mains question answer practice होगी and open house with educators के साथ आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोन लेते हैं दोस्तों तो आपको Unacademy zero interest rate, no processing fee पर आपको अनअकैडमी लोन दे रहा है, राइट। इतनी सारे ऑफर्स, इतने सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। इसके अलावा आप अनअकैडमी का जब सब्सक्रिप्शन लेंगे तो यहाँ पर आप मेरा कोड लगा सकते हैं, चाहे आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लें, आइकॉनिक, कोड is B के आर टेन। अगर आप ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन लेने का प्लान कर रहे हैं तो after discount by using this code आपको मिलेगा 24,750। चलिए तो फिर आज की क्लास प्रारंभ करते हैं। गाइज आर यू रेडी? तो पहला सवाल दोस्तों क्या है, with reference to national helpline against atrocities N H A A. दोस्तों national helpline against atrocities, consider the following statement. तो आप लोगों को ये स्टेटमेंट बतानी है। पहला है the helpline is available across country in two languages, that is Hindi and English. और दूसरा है it has been launch by the ministry of law and justice. तो हम लोग अब यहाँ पे बात करेंगे एन एच ए ए की, that is called, we are going to talk national helpline against atrocities. दोस्तों अगर हम लोग नेशनल हेल्पलाइन अगेंस्ट एट्रोसिटीज की बात करते हैं तो आइए इसमें थोड़ी सी क्या-क्या बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए, जरा वो टॉक करते हैं ना। देखो दोस्तों अगर हम एन एच ए ए की बात करें तो जरा ध्यान से सुनेंगे। Hello Rubina Khan, N H A A national helpline against atrocities. तो हम एन एच ए ए की जब बात करते हैं तो what is N H A A? देखो दोस्तों एन एच ए ए की जब हम बात करेंगे तो दिस इज व्हाट, तो सबसे पहली बात कि जब नेशनल हेल्पलाइन अगेंस्ट एट्रोसिटीज़ की बात करेंगे तो ज़रा ध्यान से देखिएगा कि नेशनल हेल्पलाइन अगेंस्ट एट्रोसिटीज़, तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट स्टेटमेंट हैं। क्यों आखिर इनकरेक्ट हैं, तो आइए देखिए। सबसे पहला जो हेल्पलाइन है वो हिंदी इंग्लिश के अलावा, हिंदी इंग्लिश के अलावा रीजनल लैंग्वेजेस में भी है, सबसे पहला पॉइंट, राइट। तो ये हिंदी इंग्लिश के अलावा, आ, लाइक रीजनल लैंग्वेजेस में भी है। और लिखा है कि इसको देखिए, सेकंड पॉइंट था कि इसको ministry of law and justice ने लागू किया, तो नहीं, ministry of social justice and empowerment का ये इनिशिएटिव है, that is national, uh, helpline against atrocities, right. चलो दोस्तों देखिए, इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, वेटलैंड से। So with reference to wetlands consider the following statements. पहला है under Ramsar convention it is mandatory on the part of government of India. National, अगर हम लोग बात करते हैं वेटलैंड्स की बात करें तो सबसे पहला सवाल देखिए आप लोग क्या है कि under Ramsar convention it is mandatory on the part of the government of India to protect and conserve all wet, all wetlands in the territory of India. तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है all wetlands in the territory of India, right. तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो है रामसार जो कन्वेंशन है, रामसार कन्वेंशन, तो सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए इसके बारे में, इट इज नॉट लीगली दोस्तों binding, it is not legally binding. और दूसरा है they are covered with hydro hydric soils, बिल्कुल सही। Wetlands are often referred to as the kidney of the earth, kidneys of the earth, बिल्कुल सही है। जैसे हमारी किडनी क्या करती है, फिल्टरेशन का काम करती है, ऐसे ही दोस्तों जो वेटलैंड्स हैं उन्हें किडनीज ऑफ द अर्थ कहा जाता है। तो ये लास्ट के दो स्टेटमेंट, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है। तो आइए थोड़ा सा अगर हम बात करें तो जैसे कि मैंने कहा रामसार कन्वेंशन जो है नॉट लीगली बाइंडिंग, तो ये लीगली बाइंडिंग नहीं है। और दूसरी बात कि जो wetlands are covered with hydric soil है ना, ये बिल्कुल सही है। और in such soils the spaces between each grain of the soil are filled with water.
And these soil are anaerobic, the soil lacks oxygen, याद रखना। तो ये एरोबिक नहीं है, ये एनारोबिक है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन नहीं होती है, तो इसको अपन बोलते हैं वेटलैंड्स ना। नेक्स्ट देखते हैं, wetlands play an important role in maintaining the quality of water in deep water ecosystems, and wetlands trap the sediment suspended in water, a process sediment trapping. दोस्तों एक सेडिमेंट ट्रैपिंग एक प्रोसेस होता है, ये भी आप सीख लो। इसमें क्या होता है कि जो वेटलैंड्स होते हैं ये sediment suspended in the water उसको ट्रैप कर लेते हैं, है ना। और they also removed phosphorus and nitrogen and help prevent eutrophication. Eutrophication आपने पढ़ा होगा of the lands and ponds, and from this function wetlands are often referred as the kidneys of the earth. तो आपको याद रखना है कि जो वेटलैंड्स हैं उन्हें किडनीज ऑफ द अर्थ कहा जाता है ना। चलो, तो ये दो बातें आपको पता चल गई कि वेटलैंड्स जो हैं वो लाइक एनारोबिक सॉइल होती है वहाँ पर और इन्हें किडनीज ऑफ द अर्थ कहा जाता है। और रामसार कन्वेंशन जो है वो लीगली बाइंड नहीं है। तो ये दोनों स्टेटमेंट आपको समझ में आ गए कि जो नेशनल हेल्पलाइन अगेंस्ट एट्रोसिटीज़ है, ये इसमें क्या है कि हिंदी इंग्लिश के अलावा रीजनल लैंग्वेजेस में भी है और ministry of social justice and empowerment का ये इनिशिएटिव है। और दूसरा जो रामसार कन्वेंशन है वो मैंडेटरी नहीं है, ये लीगली बाइंडिंग नहीं है किसी के ऊपर, और they they are covered with hydric soil, बिल्कुल सही है। और जो सॉइल्स होती हैं वो हमेशा एनारोबिक होती हैं, याद रखना, that is without oxygen. And wetlands को हम लोग किडनीज ऑफ द अर्थ कहते हैं ना। चलो तीसरा देखिए, with reference to central universities consider the following statement. Central universities से संबंध में आप लोग ये स्टेटमेंट देखिए। तो अगर हम लोग बात करें तो chancellors in central universities are appointed by president. सबसे पहला पॉइंट आप लोगों के सामने ये है कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के चांसलर्स होते हैं इन्हें राष्ट्रपति नियुक्त करता है। और दूसरा, the president has the right to authorise, है ना, inspections of academic and non academic aspect of the university. तो जो प्रेसिडेंट होते हैं उनके पास राइट होता है to authorise an inspection of academic and non academic aspects of the universities. दोस्तों ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। तो अगर हम लोग बात करते हैं दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, answer is C. Under the central university act 2009 जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है shall be the visitor of a central university. And दूसरा, with their role limited to presiding over convocation, है ना, with their role limited to presiding over convocation, जो चांसलर हैं in the central university are appointed by the president in his capacity as visitor, है ना। अपार्ट ऑफ दैट जो वाइस चांसलर्स होते हैं, है ना, are appointed by the visitor from the from panel of named picked by search and selection committee formed by the union government. और जो प्रेसिडेंट हैं वो विजिटर होते हैं और उनके पास राइट है इंस्पेक्शन करने का एकेडमिक और नॉन एकेडमिक एस्पेक्ट्स का किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में। दोस्तों ये देखिए एक और इम्पोर्टेंट बात आपको जानने को मिली है। तो एक एक करके आप रोज अपने आ, अपने जो ज्ञान का लेवल है उनको एक एक करके ऐड करना है, एक एक चीज़ें आपको अपने दिमाग में इंस्टॉल करनी है, तब जाकर आप रेडी होंगे किसके लिए दोस्तों, तब जाकर आप रेडी होंगे अपने एग्जाम के लिए। देखिए दोस्तों हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट की, दैट इज समृद्धि योजना, राइट। हम लोग जरा बात करते हैं समृद्धि योजना की। तो समृद्धि स्कीम जो है, पहला है कि इसको ministry of skill and development and skill development and entrepreneurship ने लॉन्च करी है। तो with reference to Samriddhi scheme, it has been launch by the ministry of skill development and entrepreneurship. ये पहला स्टेटमेंट है और ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। अगर हम समृद्धि योजना की बात करते हैं तो जो समृद्धि योजना है, ये जो स्कीम है, ये मिनिस्ट्री ऑफ लाइक, अगर हम लोग बात करते हैं that is MeitY, ministry of electronics and information technology ने लॉन्च करी है। और दूसरा statement, it will focus on accelerating startups by providing customer connect and investor connect, बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट सही है एंड इसका करेक्ट आंसर है बी। तो इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों समृद्धि स्कीम का? तो यह ग्राहक कनेक्ट और निवेशक कनेक्ट प्रदान करके स्टार्टअप को तेज करने पर ध्यान करेगा, ध्यान केंद्रित करेगा। That is called Samriddhi scheme, right. तो the scheme has been launched by the ministry of electronics and information technology, तो इसको हमने बोला समृद्ध स्कीम, राइट। तो अगर हम लोग समृद्ध स्कीम के बारे में थोड़ा सा और प्रकाश डालें तो अभी अभी हमारी गवर्नमेंट ने इस स्कीम के अंदर सरकार ने कहा एक्सेलरेट करेंगे हम 300 startups by providing customer connect, investor connect. Customer भी कनेक्ट करेंगे इनके साथ, इन्वेस्टर भी कनेक्ट करेंगे, and international immersion in the next 3 years. अगर हम लोग समृद्ध स्कीम की बात करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट आप लोग ministry of electronics and information technology याद रखेंगे। और ये है क्या, क्यों इसको समृद्ध बोलते हैं? So what is the full form of Samriddh? दोस्तों याद रखना हमेशा जब भी गवर्नमेंट इस तरीके की स्कीम लॉन्च करती है तो इनका कुछ ना कुछ फुल फॉर्म होता है। सो समृद्ध का मतलब है दैट इज स्टार्टअप।
स्टार्टअप है ना, accelerator, startup accelerator ops of that is MeitY, that is Ministry of Electronics and Information Technology for product innovation, for product innovation, right, that is development, product innovation, development and growth. So this is actually called समृद्ध। तो समृद्ध की जब हम बात करते हैं that is startup accelerator of MeitY for product innovation, development and growth, तो इसको हम लोग बोलते हैं समृद्ध। अगर इसकी, इसकी बात करी जाए तो ये क्या करेगा, ये एक कंड्यूसिव प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेगा। तो it will help in providing the conducive platform, right, uh, to, uh, Indian software and product startup. तो जितने भी इंडियन, इंडियन सॉफ्टवेयर और प्रोडक्ट स्टार्टअप होंगे ये इनके लिए है। तो अब ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, आ, कि ये किस तरह की कंपनीज को हेल्प करेगा, तो सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट स्टार्टअप्स को, है ना, जिससे उनके प्रोडक्ट को एनहेंसमेंट मिले और उसमें सिक्योर इन्वेस्टमेंट हो, ये दोनों काम करने की ये कोशिश करेगा। और ये याद रखना इसका टारगेट है कि आ, प्रणाम प्रणाम भागवत अहिरवार प्रणाम। और दोस्तों इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य है कि 300 स्टार्टअप्स को प्रमोट करना है। और अगर हम लोग इस समृद्ध योजना में बात करें तो समृद्ध योजना में कम से कम सरकार ने कहा कि हम लोग, आ, इसमें इन्वेस्टमेंट लाएंगे एक कंपनी के लिए, वो 40 लाख का इन्वेस्टमेंट होगा। अगर कोई भी स्टार्टअप, स्टार्टअप होना चाहती है, मतलब स्टार्ट करना चाहते हैं, तो हम 40 लाख का इन्वेस्टमेंट करेंगे इसमें, है ना। तो और इसका जो टारगेट बनाया है वो नेक्स्ट 3 इयर्स का है, तो नेक्स्ट 3 इयर्स का टारगेट है, 40 लाख पर स्टार्टअप देगी और 300 स्टार्टअप सरकार बनाएगी, राइट। तो ये है दोस्तों समृद्ध के बारे में पॉइंट। इससे पहले भी हमारी सरकार स्टार्टअप इंडिया फंड क्रिएट कर चुकी है, स्टार्टअप सेल्स बना चुकी है हमारी सरकार, नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल बन चुकी है, आत्मनिर्भर भारत के अंदर जो लाइक, लाइक आपने अटल इनोवेशन मिशन में सुना होगा, अराइज, है ना, और एम, आईक्रेस्ट, इस तरह से तमाम स्टार्टअप्स के लिए सरकार ने स्कीम्स पहले ही लॉन्च करी है। देखिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल है with reference to stand off anti tank, stand off anti tank, consider the following. तो संत के बारे में हम बात करें, that is called stand, stand off anti tank. अगर हम इसके बारे में बात करते हैं और आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो स्टैंड ऑफ एंटी टैंक पहला है it is an indigenously designed and developed air to surface missile, तो ये सही स्टेटमेंट है। और दूसरा है the missile is developed to improve the strike capability of Indian navy, तो ये स्टेटमेंट गलत है, राइट। तो ये नेवी के लिए नहीं है, स्टैंड ऑफ एंटी टैंक संत। देखो दोस्तों, अगर हम स्टैंड ऑफ एंटी टैंक की बात करें तो आइए आपको देते हैं थोड़ा संत के बारे में, संत वाला ज्ञान। देखो भैया, स्टैंड ऑफ एंटी टैंक की अगर हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहली बात आप लोगों को पता होना चाहिए कि what is stand off anti tank, है ना। सो एक एक करके बिल्कुल डिटेल में हम लोग बात करने वाले हैं इसके बारे में। तो पहले आप लोग ये बताइए, कुछ समझ में भी आप लोग को आ रहा है या नहीं आ रहा है? हाँ, अपना कमेंट करो पहले, बताओ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। दोस्तों ये अभी इसका टेस्ट सक्सेसफुली हुआ by the Indian air force, Indian air force, इसलिए सेकंड स्टेटमेंट क्या है, गलत है, राइट। दोस्तों इंडियन एयरफोर्स ने और डीआरडीओ ने, defence research and development organisation ने अभी इसको टेस्ट फायर किया, वो भी कहाँ, पोखरान रेंज में, पोखरन रेंज में। तो अभी क्यों मैंने ये करंट के साथ जोड़ रहा हूँ, तो इन दिसंबर 2021, तो अभी दिसंबर 2021 में पोखरन रेंज में इंडियन एयरफोर्स एंड डीआरडीओ ने इसका सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया। सर एम मैं UPSC की तैयारी करना चाहता हूँ लेकिन मुझे कोई सही रास्ता नहीं मिल रहा है। You can contact me on my like official Telegram channel like Unacademy underscore Bharat and you can talk to me over there, right. और ये याद रखना जो पहला पॉइंट है कि ये एयर टू सरफेस मिसाइल है, सबसे पहला पॉइंट ये एयर टू सरफेस मिसाइल है, है ना। और दूसरी बात याद रखनी है, इसको जो डिज़ाइन किया है, डिज़ाइन, तो इसको डिज़ाइन किया है किसने, डीआरडीओ ने, defence research and development organisation. और ये आर्मर गाइडेड मिसाइल है, and it is a armour guided missile, है ना। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने असला वगैरह भरकर इसको छोड़ सकते हैं, राइट। चलो, और अभी अभी हमने बता दिया इसका पोखरण रेंज में दिसंबर में सक्सेसफुली टेस्ट फायर भी हुआ है, तो इसको हम बोल रहे हैं संत।
भागवत किसी एक सब्जेक्ट के बारे में पूछना है तो पूछो, क्योंकि बुक रेफरेंस की अगर हम बात करते हैं तो अलग-अलग सब्जेक्ट का उसके मैंने अलग से वीडियो भी बना रखा है, तो आप वो भी देख सकते हैं पार्ट ऑफ दैट, है ना। And the missile is expected, लेकिन सबसे पहले आपने ग्रेजुएशन कर ली हो तो आप एनसीईआरटी से शुरू कर सकते हैं with simultaneous study of the reference books, क्योंकि अगर आप सिर्फ एनसीईआरटी के भरोसे रहोगे तो it will take a long time. तो आ, जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं ये साथ-साथ अगर आप लोग एनसीईआरटी कर रहे हैं कवर तो अच्छी बात है, साथ में रेफरेंस बुक भी आपको रखनी है और दोनों की स्टडी साइमल्टेनियसली करते रहना है, है ना, जिससे आपका बाद में, आ, एनसीईआरटी में ज़्यादा टाइम ना लग जाए और रेफरेंस बुक को कवर ना अच्छे से कर पाए। तो इसको बैलेंस बना के रखना है आपको। चलिए मैंने बता दिया इंडियन एयरफोर्स ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए आप लोग। Question number six, operation soft gold was sometimes seen in news, the operation is related to which of the following. देखो एक बढ़िया पॉइंट मिला ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड, और बाद में हम पूरी क्लास को रिवाइज भी कर लेंगे एक बार। तो ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड देखिए किससे रिलेटेड है, to curb smuggling of precious metals from foreign countries, नहीं, वो ऑपरेशन मोल्टन है, याद रखना। तो जो precious metals from foreign countries से लाते तो डीआरआई ने स्टार्ट किया था ऑपरेशन मोल्टन, याद होगा। To protect Indian citizen from Afghanistan, no. तीसरा है to tackle illegal trade in shahtoot shawl और made from chiru wool, yes बिल्कुल सही है दोस्तों। शहतूत जो शॉल है और चिरू ऊन से बने में अवैध व्यापार से निपटने के लिए, तो ये है दोस्तों बिल्कुल correct answer regarding operation soft gold. दोस्तों अगर हम ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड की बात करें तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और सबसे पहले हम ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड की अगर बात करें तो अभी अभी बहुत दिसंबर में भी ये बड़ा न्यूज़ में भी रहा है ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड। तो अभी अभी हमारे देश में एक wild life crime control board जो डब्ल्यू सी सी बी है, और एंड इसके साथ साथ एंड स्टेट फॉरेस्ट, जरा ध्यान समझना, and police authorities, wild life crime control board and state forest and police authorities ने अभी दोस्तों एक रीसेंट डेटा प्रोवाइड किया है और इसने कहा है कि पिछले आ, 2018 से लेकर लगभग 2020 तक, राइट, इसमें कम से कम 2000, इसके डेटा के मुताबिक दो हज़ार चौवन केसेस ऐसे निकले हैं जो रजिस्टर्ड हुए हैं, ओके, और for killing and illegal trafficking of wild animals. तो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं।
है ना। तो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके किलिंग और ट्रैफिकिंग से रिलेटेड दो हज़ार अठारह दो हज़ार बीस तक दो हज़ार चौवन केसेस फाइल हुए हैं, राइट। और यहीं पर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ में रहा है कि ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड। तो अगर हम लोग ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड की बात करते हैं तो इसमें क्या करते हैं, टू टैकल शैतूज शॉल, है ना, मेड फ्रॉम चिरू वूल। तो इसमें इलीगल ट्रेड होता है and to spread awareness among the weavers and trade traders engage in the trade. तो इसको हमने बोला ऑपरेशन सैतूज। दोस्तों बहुत सारे हमारे enforcement, specific enforcement operation start हुए हैं वेरियस स्पीसीज के लिए। जैसे मैंने कहा ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड, इसी तरह से एक है ऑपरेशन सेव कर्मा, कुरमा, के यू आर एम ए, तो ये टर्टल्स वगैरह के लिए है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को सारे अलग-अलग ऑपरेशंस बता देता हूँ। तो ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड में क्या है कि अक्टूबर 2018 से लगभग 2019 तक to tackle illegal trade in shatoos shawl made from chiru wall में रखकर दोस्तों शैतूज शॉल 350 शॉल्स वर फाउंड, है ना। इसके अलावा आप लोगों ने सुना होगा अभी रिसेंटली ऑपरेशन, ऑपरेशन सेव कुरमा, है ना, ये किससे इलीगल ट्रेड होता है, किसका, टर्टल्स का, टर्टल्स का एंड टॉर्टोइस का। तो ये है दोस्तों अपनी क्लास की स्पेसिफिक बात। इसके अलावा एक और ऑपरेशन लाया गया अभी रिसेंटली, अगर हम लोग बात करें वेरियस स्पीसीज के लिए तो ऑपरेशन टर्ट शील्ड भी एक ऑपरेशन आया, है ना। तो इसमें भी दोस्तों सेम जो टर्टल है, आ, इलीगल ट्रेड होती है लाइव टर्टल्स की, लाइव जिंदा टर्टल्स, तो लाइव टर्टल्स का इलीगल ट्रेड। इसके अलावा एक है ऑपरेशन लेस्नो। ऑपरेशन लेस्नो की बात करें तो इसमें, इसमें क्या है कि enforcement agencies towards the illegal wild, लोग जो ट्रेड हो रही है, जो लेसर नोन स्पीसीज है, जो lesser known, lesser known wild life species है, है ना, lesser known wild life species हैं, जो हम लोग, आ, इनकी, इनका जो, आ, इलीगली ट्रेड करते हैं, इसको हमने बोला ऑपरेशन लेस नोन। इसी तरीके से मैंने एक दिन क्लास में डिस्कशन किया था ऑपरेशन क्लीन आर्ट।
ऑपरेशन क्लीन आर्ट। तो अगर हम ऑपरेशन क्लीन आर्ट की बात करें, जो मंगूज है, मंगूज, मंगूज देखे होंगे, छोटे से होते गिलहरी की तरह, तो गिलहरी से बड़े ही होते। मंगूज हेयर ब्रशेस, तो मंगूज के हेयर से ब्रशेस बनाते हैं, राइट। तो इलीगल वाइल्ड ट्रेड होता है मंगूज हेयर ब्रशेस का, तो इसको बोलते हैं ऑपरेशन क्लीन, स्टार्ट किया गया क्लीन आर्ट। इसी तरह से ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड जब भी आएगा तो सैतूस शॉल और तीन सौ पचास पचास सैतूस शॉल बनाए गए, है ना। इसी तरह से एक और है, that is operation Birbil, operation Birbil. अगर हम लोग इसकी बात करते हैं तो ये क्या है, जो भी इलीगल ट्रेड होता है वाइल्ड कैट का, तो वाइल्ड कैट का illegal trade and wild bird species, तो जो वाइल्ड बर्ड बर्ड स्पीसीज हैं और वाइल्ड कैट हैं, तो इसका जो लाइक वो हो रहा है, अगर हम लोग बात करें इलीगल ट्रेड हो रही है तो इसको बोलते हैं ऑपरेशन बर्बिल। इसी तरह से एक और ऑपरेशन है हमारे भारत में शुरू हुआ, that is operation wild net. Wild net, अगर हम ऑपरेशन वाइल्ड नेट की बात करें तो ये it has draw the attention of the enforcement agencies with the country to focus their attention, like जो भी वाइल्ड लाइफ ट्रेड हो रहा है ओवर इंटरनेट, राइट। तो ऑपरेशन वाइल्ड नेट एक शुरू किया गया कि जो भी वाइल्ड लाइफ का ट्रेड हो रहा है और इस वाइल्ड लाइफ के ट्रेड का वो भी ट्रेड हो रहा है किसके द्वारा, थ्रू इंटरनेट, थ्रू इंटरनेट। तो इंटरनेट की सहायता से जो वाइल्ड लाइफ ट्रेड हो रहा है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का प्रयोग करके इसको रोकने के लिए। ऐसी दोस्तों हमारे भारत में एक और ऑपरेशन शुरू हुआ जिसका नाम है ऑपरेशन फ्री फ्लाई। तो what is operation free fly, है ना। तो जो इलीगल ट्रेड होता है लाइव बर्ड्स का, तो लाइव बर्ड्स के इलीगल ट्रेड के लिए that is operation free fly. बताओ दोस्तों आनंद आ रहा है या नहीं पढ़ने में। एक और है जिसको हम बोलते हैं ऑपरेशन वेटमार्क, ऑपरेशन वेटमार्क, है ना। तो <clears throat> इसमें क्या करते हैं, जो सेल हो रहा है, sale of meat of wild animals, जो वाइल्ड एनिमल्स का गोश्त मीट बेचा जा रहा है, है ना, in the market across the country, उससे रिलेटेड। दोस्तों इतने सारे ऑपरेशंस हमारे भारत में चल रहे हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैंने आपको ये दी है।
This is called the different operations in our country. Operation save Karma जो टर्टल्स और टॉर्टोइज, और operation turt shield for the live turtles, है ना। इसके अलावा ऑपरेशन लेस नोन जो less known, lesser known wild life species है। Operation clean for the like mongoose clean art, mongoose hair brushes, and operation Birbil wild cat and wild bird species से संबंधी, एंड ऑपरेशन वाइल्ड नेट जो वाइल्ड लाइफ ट्रेड हो रहा है through internet and social media platform. Operation free fly तो जो हम लोग इलीगल ट्रेड करते हैं लाइव बर्ड्स का, एंड ऑपरेशन दोस्तों last is operation wet mark, this is called operation wet mark, जो हम लोग मीट को, वाइल्ड एनिमल्स के मीट का सेल कर रहे हैं। तो ये अलग-अलग ऑपरेशन हैं जो हमारी लाइक एनफोर्समेंट एजेंसीज ने स्टार्ट किए हैं। तो ये रहे वेरियस स्पीसीज के लिए अलग-अलग हमारे इंडिया में ऑपरेशंस, है ना। चलो ये देखो, काशी विश्वनाथ टेम्पल से संबंधी बताना है और आप लोगों को बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट है। तो पहला है the present structure was built in 1780 by Rani Ahilyabai Holkar of Indore. दोस्तों जो, जो प्रेजेंट स्ट्रक्चर है काशी विश्वनाथ का, ये 1780 में रानी अहिल्याबाई होलकर ने बनाया था इंदौर की। और दूसरा स्टेटमेंट है the temple's iconic 15.5 metre high gold spire and gold dome were donated by Ranjit Singh the ruler of Punjab. दोस्तों जो टेम्पल का जो 15.5 मीटर हाई गोल्ड स्पायर है और गोल्ड डोम है, तो ये डोनेट किया था by the Ranjit Singh the ruler of Punjab. And third है कि ऑल द 12 ज्योतिर्लिंगाज, जो भी हमारे इंडिया में 12 ज्योतिर्लिंगाज हैं, the holiest of Shiva temple are located in और अराउंड काशी टेम्पल। तो मैं बता दूं आपको ये स्टेटमेंट गलत है। आउट ऑफ ऑल द 12 ज्योतिर्लिंगाज में जो holiest of the Shiva temple are located in and around Kashi temple, ये गलत है। पहले दो स्टेटमेंट सही है कि जो 15.5 मीटर गोल्ड स्पायर है और गोल्ड डोम है वो डोनेट किया था रंजीत सिंह ने, रूलर थे पंजाब के। और जो प्रेजेंट स्ट्रक्चर है वो 1780 में रानी अहिल्याबाई होलकर इंदौर ने बनाया था। करेक्ट आंसर 1 एंड 2। तो 12 ज्योतिर्लिंगाज में से जो सदर्न मोस्ट है of these are located at Rameswaram in Tamil Nadu, है ना, while the north most is located at the Himalayas at Kedarnath.
राइट। तो देखो आप लोगों से क्या कह रहे थे कि जो like holiest of the Shiva temple है, तो ये कहाँ, अगर हम लोग बात करें नॉर्थ, नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट में, देन केदारनाथ उत्तराखंड, और अगर हम लोग सदर्न मोस्ट पार्ट में बात करें देन रामेश्वरम तमिलनाडु, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, with reference to weaver bird, weaver bird के बारे में consider the following statements. Weaver bird, पहला देखो, Finns weaver bird is listed as vulnerable in the IUCN red list. सही है दोस्तों, जो फिन बीवर बर्ड होती है उसे वल्नरेबल की कैटेगरी में रखा गया है, वल्नरेबल है ये। एंड सेकंड है the bird is primarily found in Terai grassland in Uttarakhand and western Uttar Pradesh apart from few pockets in Assam. तो ओह कम ऑन, तो आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट की बात करेंगे तो ये वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो ये वल्नरेबल नहीं है, मैं आपको बता दूं, right. So it is not in the case of vulnerable, ये एंडेंजर्ड में है, एंडेंजर्ड है। और जो सेकंड है the bird is primarily found in Terai grassland, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है, ये इनकरेक्ट है, तो आंसर हो गया इसका ए। तो पहला इनकरेक्ट है। फिन बी बर्ड जिसको हम बोलते हैं, है ना, तो ये bird numbering less than 500 in India, 500 से भी कम बची हैं, इसलिए was now listed as vulnerable in the International Union for Conservation of Nature, है ना। तो International Union for Conservation of Nature में वल्नरेबल की कैटेगरी में रखा गया है इसको, राइट। और अगर हम बात करते हैं एंड हैज बीन अपलिस्टेड, पहले ये वल्नरेबल थी, वही मैं कह रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, अब ये एंडेंजर्ड हो गई है। तो याद रखना जो फिन बीवर बर्ड है, फिन बीवर बर्ड है, ये दोस्तों पहले वल्नरेबल की कैटेगरी में थी, अब वल्नरेबल से क्या हो गई, ये एंडेंजर्ड हो गई है। बोलो समझ में आया क्या बात, समझ गए आप लोग? चलो question number 9, Buxa tiger reserve is located in which of the following state. तो जो बक्सा टाइगर रिजर्व है वो उनमें से कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश, आसाम, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल। तो अगर हम बक्सा टाइगर रिजर्व की बात करते हैं तो बक्सा टाइगर रिजर्व दोस्तों वेस्ट बंगाल में है। बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ है ही नहीं है इसमें।
तो an increase in the forest density and the big cat prey base essentially deer had attracted a Royal Bengal tiger, a first such sight, sighting in 23 years, the Buxa Tiger Reserve. तो अभी दोस्तों मैंने एक क्लास में आपको बताया था कि बक्सा टाइगर रिजर्व में 23 सालों में पहली बार रॉयल बंगाल टाइगर देखा गया है ना। और Buxa tiger reserve lies in the Alipurduar district of West Bengal. तो जो वेस्ट बंगाल का अलीपुरद्वार डिस्ट्रिक्ट है ये यहाँ पर देखा गया है Buxa tiger reserve. And its north east boundary जो है, इसकी जो नॉर्थ ईस्ट बाउंड्री है runs along the international border with with Bhutan, है ना। तो इसकी जो north, north eastern, north, northern boundary है बक्सा टाइगर रिजर्व की, वो लाइक भूटान के बॉर्डर के कनेक्टेड है। And the Phibsoo, Phibsoo wildlife sanctuary, अगर हम बात करते हैं Phibsoo wildlife sanctuary of Bhutan is contiguous to the north of BTR, north of BTR. दोस्तों ये रहा बक्सा टाइगर रिजर्व के बारे में। और आज का लास्ट सवाल है दोस्तों, पाम ऑयल के संबंध में आपको बताना with reference to palm oil. तो पहला है India is world's largest importer of palm oil, yes. तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो पाम ऑयल का इंपोर्ट होता है वो इंडिया में। And palm oil, palm oil जो इंडिया में इंपोर्ट होता है mainly from Indonesia and Malaysia, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो इसके दोनों स्टेटमेंट सही हैं कि इंडिया सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करता है पाम ऑयल को, और दूसरा जो इंपोर्ट करता है दोस्तों वो कहाँ से करता है, इंडोनेशिया एंड मलेशिया से। दैट्स इट दोस्तों, ये हमने आज बहुत सारे लाइक क्वेश्चंस करे, तो 10 के 10 हमने क्वेश्चंस करे। जैसे कि आपको पता है कि डेली हमारी इस क्लास में हम लोग वे क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं जो इम्पोर्टेंट पार्ट है आपके करंट और static gk का जो इम्पोर्टेंट पार्ट है उनको हम डिस्कस करते हैं ना। चलो दोस्तों, the world's largest importer of palm oil buying more than 9 million tons annually. जरा देखो कितना बड़ा डेटा है कि 9 मिलियन टन से ज़्यादा इंडिया में पाम ऑयल इंपोर्ट होता है, और ये ज़्यादातर इंडोनेशिया और मलेशिया से। Palm oil accounts for like for the lion's share of the total edible oil import around 62%, है ना। तो चलो दोस्तों एक बार हम सारी क्लास को रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से जो जो आज हमने पढ़ा। तो हमने सबसे पहले वेटलैंड्स के बारे में बात करी, तो आपको दो बातें पता होना चाहिए कि जो रामसार कन्वेंशन है वो किसी भी लाइक, लाइक हमारे देश में लीगली बाइंड नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमें रामसार कन्वेंशन को फॉलो करना ही पड़ेगा। और दूसरी बात, जो रामसार कन्वेंशन में जो सॉइल है वो एनारोबिक है, that is without any oxygen, और इसको हम हाइड्रिक सॉइल बोलते हैं।
और एक और इम्पॉर्टेंट बात, चलो अपने कलर चेंज कर लेते हैं। तो इसको हाइड्रिक सॉइल बोलते हैं और एनारोबिक है, मतलब without any oxygen. And wetlands play an important role in maintaining the quality of water. और वेटलैंड्स को हम लोग किडनीज ऑफ द अर्थ कहते हैं, पहला पॉइंट। दूसरा है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, तो इसमें हम लोगों ने बात करी कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इसके जो, जो प्रेसिडेंट होते हैं वो इसके चांसलर को लाइक नियुक्त करते हैं। और as per the central university act 2009 जो प्रेसिडेंट हैं इंडिया के वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी के विजिटर कहलाते हैं। और जितने भी चांसलर्स हैं उनका अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति के द्वारा होता है, ये बात याद रखना। ओके, चलो। और जो प्रेसिडेंट है उनके पास राइट है इंस्पेक्शन करने का एकेडमिक और नॉन एकेडमिक एस्पेक्ट्स। समृद्ध स्कीम की हम लोगों ने बात की, समृद्ध स्कीम मीटी ने लॉन्च करी है, ministry of electronics and information and technology. और ये जो समृद्ध स्कीम है इसके अंतर्गत सरकार ने कहा है कि हम तीन साल में 40 लाख पर स्टार्टअप देंगे और ऐसे 300 स्टार्टअप्स डेवलप करेंगे जिनका काम होगा सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट, जो सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट स्टार्टअप्स हैं, है ना, इनको एक कंड्यूसिव प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेंगे, इनको इन्वेस्टमेंट भी प्रोवाइड करेंगे और साथ में कस्टमर भी प्रोवाइड करने में हेल्प करेंगे, है ना। तो ये है समृद्ध स्कीम। चलो फिर हम लोगों ने बात की स्टैंड ऑफ एंटी टैंक संत के बारे में बात की। तो अभी रिसेंटली पोखरान, पोखरान में, आ, पोखरान रेंज में डीआरडीओ और इंडियन एयरफोर्स ने मिलकर एक संत, आ, संत एक लाइक एक stand off anti tank launch किया है। और ये एयर टू सरफेस है, ये भी याद रखना है। और इसकी डिज़ाइन डीआरडीओ ने तैयार की है और ये आर्मर गाइडेड मिसाइल है, मतलब इसमें हम क्या कर सकते हैं, the other were the long range bombs and smart anti field weapons इसमें हम लोड कर सकते हैं। ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड की जब हमने बात की तो ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड किससे रिलेटेड है कि जो शैतूत शॉल में लाइक इलीगल ट्रेड होती है तो उसमें मेड ऑफ चिरू वूल, तो अभी हमारी गवर्नमेंट ने कम से कम 2019 में 350, लाइक 18 से 19 में 350 शॉल्स वर फाउंड, राइट। इसके अलावा मैंने ये अलग-अलग आपको ऑपरेशंस बताए, जैसे ऑपरेशन सेब कर्मा, तो इसकी हमने बात की तो ये टर्टल और टर्टोइस से रिलेटेड जो इलीगल ट्रेड होती है उसको रोकने के लिए है। इस तरह से भारत सरकार ने एक ऑपरेशन टर्ट शील्ड स्टार्ट किया है, इसमें हम लाइव टर्टल्स की तस्करी करते हैं, इलीगल ट्रेड करते हैं। एक है ऑपरेशन लेस नो, तो ऑपरेशन लेस नो का काम क्या है कि जो lesser known wild life species है इनकी ट्रेड रोकने के लिए। और operation clean art, mongoose hair brush बनाकर लोग लाइक इसको इलीगली ट्रेड कर रहे हैं। और ऑपरेशन बिरबिल, तो इसमें क्या है कि जो वाइल्ड कैफ और वाइल्ड बर्ड स्पीसीज हैं इनको रोकने के लिए।
एंड ऑपरेशन वाइल्ड नेट, तो ये जो, जो भी लाइक वाइल्ड लाइफ की ट्रेड होती है with the help of internet, social media, तो इसके लिए ऑपरेशन वाइल्ड नेट स्टार्ट किया है। इसी तरह से एक ऑपरेशन वेट मार्क है जिसमें दोस्तों जो वाइल्ड एनिमल्स का मीट बेचा जा रहा है उसको रोकने के लिए। एंड ऑपरेशन फ्री फ्लाई, दोस्तों जो लाइव बर्ड्स हैं आ, उनको इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए। फिर हमने काशी विश्वनाथ की बात की है तो इसका जो स्ट्रक्चर है 1780 में रानी अहिल्याबाई होलकर इंदौर की, इन्होंने इसको बिल्ड किया था। और टेंपल का जो हाँ मतलब 15.5 मीटर हाई गोल्ड स्पायर है और गोल्ड डोम है, तो ये रंजीत सिंह जो रूलर थे पंजाब के, इन्होंने इसको डोनेट किया था। और जो 12 ज्योतिर्लिंगाज हैं उनमें से सदर्न मोस्ट में रामेश्वरम और नॉर्दर्न मोस्ट में हिमालयाज है केदारनाथ, बड़े ही लाइक होलीएस्ट माने जाते हैं। बीवर बर्ड जो है, बीवर बर्ड जो पहले वल्नरेबल थी आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, अब वो एंडेंजर्ड की कैटेगरी में आ गई है। बक्सा टाइगर रिजर्व दोस्तों वेस्ट बंगाल में, और यहाँ पर अभी रिसेंटली रॉयल बंगाल टाइगर 23 सालों में देखा गया है। और पाम ऑयल का सबसे बड़ा इंपोर्टर इंडिया है और इंपोर्ट करता है इंडोनेशिया एंड मलेशिया से, right. So that's all for the day. मिलेंगे दोस्तों अपनी अगली क्लास में। और आप लोगों को क्या करना है, आ, जिसने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। और इसके अलावा आप मुझ मेरा टेलीग्राम चैनल यूज़ कर सकते हैं अनअकैडमी अंडर स्कोर भरत। सो ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, दैट इज़ अनअकैडमी अंडर स्कोर भरत। तो मिलेंगे दोस्तों अपनी कल की क्लास में। Have a nice and wonderful time, let's crack it. जय हिंद। इसके अलावा 10 बजे मेरी क्लास होती है, अभी जस्ट 10 बजे। चैनल का नाम है अनअकैडमी अंडर स्कोर, नहीं Unacademy UPSC, not underscore. तो अनअकैडमी UPSC पे 10 बजे इकोनॉमी की क्लास करते हैं, तो वहाँ मिलेंगे। अगर आपको स्टिल कोई डाउट है, कुछ भी समस्या है, तो अब आप पूछ सकते हैं। Now you have the time to do so, जल्दी। Now that's all for the day. Have a nice and wonderful time. God bless you all. Bye bye, take care.